जो शादी के बाद एक नए माहोल, एक नए परिवेश में खुद को रहलने की कोशिश कर रही है लेकिन कभी-कभी मायूस हो जाती है तो ये लिखने के लिए मुझे मेरी पहली कविता हम बेटियां पर किनी रिया जी ने रिक्वेस्ट किया था और मुझे भी लगा कि थोड़े या जादा वक्त के लिए हर लड़की इस फेज से गुजरती जरूर है तो मुझे लिखना चाहिए, नाम दिया है, आखिर बहु भी बेटी होती है नहीं करनी मुझे शादी, ना होना मुझे पर आई है, कैसे मैं तुम से दूर रहूंगी, मा जब सोच आख भराई है सुनकर बेटी की बात, मा धीरे से मुसकाती है, पास बुला बैठा प्यार से उसको कुछ समझाती है ये रीत पुरानी है विटिया, जिसे हम सब को निभाना पड़ता है आज नहीं तो कल बेटी को अपने घर जाना ही पड़ता है ये सिर्फ तुम्हारी नहीं यहां हम सब की यही कहानी है, जिसे बड़ा किया अर्वानों से वो बेटी एक दिन ब्यानी है अपनी शमता से ज्यादा हम वर्थ तुम्हारा ढूंडेंगे, कह रही हो जिने पर आया, हमसे ज्यादा खुश रखेंगे अब यहां जब मेरी शादी हुई तो मेरे पापा ने मुझसे कुछ लाइने कहीं थी जो मैंने जिनको कविता का रूप दिया है और वो लाइने थी कि इस घर में प्यार पाना तुम्हारा हक है और उस घर में प्यार देना तुम्हारी जिम्मेदारी जब तक तुम इस difference को maintain रखोगी दो घर हमेशा खुश रहेंगे तो वही मैंने यहां कविता में लिखने की कोशिश की है कि इस घर से जितना इस नहें मिला उस घर को भी उतना देना कोई गुसे में कुछ कह भी दे तो भी तुम दिल पर मत लेना जो आभूशन जहां के लिए बना हो उसी जगहा पर सस्ता है और नए लोगों के बीच जगहा बनाने में बिटिया थोड़ा वक्त तुलगता है डोली में कर रहे विदा वसर्थी में वापस आना कभी हिर्दय आहत भी हो तो भी तुम खुद ही खुद को समझाना धीरे धीरे एक दिन तुम उस घर के रंग में रंग जाओगी इस घर के लिए पराई और उस घर का हिस्सा बन जाओगी अब ये पार्ट था जो एक मा एक बेटी को समझाती है अगला पार्ट एक बेटी के स्ट्रुगल का है वो अगले घर में जाके क्या पाती है क्या होता है अगला पाड़ वो है लेकिन मुझे लगता है कि दोनों पक्ष अगर अपनी जिम्मेदारी पूरे दिल से निभाएं तो भारत से ब्रद्धाश्रम जैसी जगाएं खत्म की जा सकती हैं मैं शुरू करती हूं कि सारी बातों की गाठ बांधमा मैं संग अपने ले आई थी पर ना जाने क्यों इस घर में भी और उस घर में भी मैं ही पर आई थी हर काम मैं करना चाहती हूँ जो मुझे नहीं भी आता है पर थोड़ी भी गलती हो जाना जैसे यहां गुना हो जाता है क्या यही सिखाया माने तुम्हारी हर रोज मुझ से सब कहते हैं सब छोड़ आई जिनकी खातिर वो भी अक्सर चुप रहते हैं वो भी अक्सर चुप रहते हैं सुभा सवेरे जल्दी उठकर हर काम मैं अपना निप्टाती हूं कोशिश करके हार गई मा पर मन जीत ना पाती हूं अपने सारे अर्मानों की फिर एक चादर ओढ़ सोजाती हूं समझाया था तुमने जैसा वैसा तो कुछ भी ना पाती हूं हर रोज आँख नम हूती हैं हर रोज हृदे भराता है बहु भी बेटी होती है कोई क्यूं समझना पाता है कहने को हर रिष्टा अपना पर अपने पन से को सोंदूरी है ये कैसी रीत है दुनिया की मा कैसी मेरी मजबूरी है ना जाने कभी ये घर मुझे पूरे मन से अपनाएगा जो प्यार मिला माँ पापा से क्या यहां कभी मिल पाएगा Thank you